हेलो दोस्तों, अगर आप लोग भी वीज़ा से ज़्यादा दिन रह रहे हैं कि अगर आप लोगों का वीज़ा ख़त्म हो चुका है और आप लोग यहाँ पर रह चुके हैं, क्योंकि देखिए अभी मलेशिया में बहुत ही ज़्यादा जो है immigration वाले जो है टाइट हो चुके हैं। फिर दोबारा देखिए आउट पास का जो डेट अभी तक है, तो आप लोगों को बता दूं कि एक इकतीस दिसंबर तक जो है आउट पास ओपन है, लेकिन तो भी जो वर्कर जो है यहाँ पर बहुत ही सारे वर्कर है यहाँ पर जो अवैध रूप से हैं या तो फिर वीज़ा नहीं लगवा रहे हैं। जैसे पासपोर्ट सब कुछ है अपने पास और वीज़ा नहीं लगवा रहे हैं, ये लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा जो है बुरी खबर है दोस्तों, क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पर जो है वीज़ा से ज़्यादा दिन रहते हैं, अगर आप लोग टाइम से ज़्यादा रहते हैं यहाँ पर, तो आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा मुश्किल बढ़ने वाला है दोस्तों। तो आप लोगों को बता दूं, अगर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लोगों को जो है पकड़ रहा है, बहुत ही ज़्यादा लोगों को पकड़ रहा है, छब्बीस वर्कर इस तरह बहुत ही सारे न्यूज आ रहे हैं।
और एक स्क्रीन वीडियो।
लेकिन आप लोगों को बता दूं, इस न्यूज का मैंने थोड़ा क्लिप लिया और आप लोगों को बता दूं कि बहुत ही ज़्यादा जो है अभी immigration दोबारा टाइट हो गया है और बहुत जगह जो है छापेमारी मार रहे हैं बहुत सारे दुकानों में, रेस्टोरेंट में। और अगर आप लोग भी पाम ऑयल plantation का काम कर रहा है जो लोग भी, वो लोगों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा खतरा है दोस्तों, क्योंकि देखिए अभी पुलिस जो है सभी को छापेमारी में पकड़ रहे हैं और जेल में डाल रहे हैं। क्योंकि देखिए अगर आप लोगों को बता दूं कि टाइम अगर ख़त्म हो जाते हैं और अगर आप लोग भी वीज़ा नहीं लगवाते हैं, आ, कुछ आ, लोग जैसे रहते हैं तो Work Visa भी लोग नहीं लगवाते हैं, जैसे दूसरे जगह चले गए हैं एक कंपनी से दूसरे जगह और Work Visa नहीं लग रहे हैं। तो दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि अभी भी टाइम है, आउट पास से आप लोग घर चले जाइए। और एक आप लोगों को बता दूं कि जो अभी जो फिलहाल में देखिए आप लोगों को बता दूं कि अगर यहाँ पर जो है मलेशिया में रहने का एक टाइम रहता है, अगर आप लोग के पास भी जैसे दस साल हर देश में रहने का एक प्रोसेस रहते हैं, कितना साल रह सकते हैं, तो आप लोगों को बता दूं यहाँ पर दस साल तक ही आप यहाँ पर मलेशिया में कोई भी जॉब या काम कर सकते हैं, इसके अलावा आप ऊपर नहीं कर सकते हैं, ग्यारह साल तक नहीं रह सकते हैं दोस्तों। आप लोगों को बता दूं अवैध रूप से अगर रहते हैं, अगर काम करते हैं तो आप लोग रह सकते हैं, तो पुलिस अगर पकड़ लेगा तो फिर आपको जेल में जाना पड़ेगा दोस्तों। अगर immigration वाले भी पकड़ लेगा तो आपको जेल में रहना ही पड़ेगा। फिर आप जेल में सड़िए, तीन साल रहिए, चार साल रहिए, आपको कोई छुड़ाने आएगा तभी आप छोड़ सकते हैं, नहीं तो विदेश का ये है दोस्तों। और आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर जो है बोला गया है, इस न्यूज़ में भी बोला गया है, अगर दस साल से ऊपर है, अगर आप लोग वीज़ा नहीं लगवा रहे हैं और आप लोगों का टाइम से ज़्यादा यहाँ पर रुके हुए हैं, देश आप लोगों को बता दूं बहुत सारे ऐसे देश के लोग हैं जो दस साल पंद्रह साल तक यहाँ पर है, पंद्रह साल बीस साल तक से यहाँ पर रहते हैं, तो वो लोग कैसे रहते हैं आप लोगों को बता दूं, वो लोग रहने का जो है, वो लोगों का प्रोसेस जो है, मलेशिया सरकार का एक नियम है कि आप दस साल से ऊपर नहीं रह सकते, और ये लोग दस से पंद्रह साल तक रहते हैं, तो ये तो गलत और जो है अवैध रूप से ये लोग रहते हैं, कानूनी अपराधी है। तो आप लोगों को बता दूं इस तरह से आप लोग ना रहें, अभी भी टाइम है, आउट पास लगवा लीजिए और आउट पास से आप लोग घर जाइए दोस्तों, नहीं तो फिर आप लोगों का जो मुश्किल जो है बढ़ता जाएगा।
और मुश्किल बढ़ेगा तो यहाँ पर कोई आप लोगों को बचाने नहीं आएगा दोस्तों। और जो लोगों के पास पासपोर्ट है दोस्तों और अभी दस साल नहीं हुआ है और अगर आप लोग वीज़ा नहीं लगवा रहे हैं ना दोस्तों, तो आप लोग वीज़ा लगवा लीजिए तुरंत, क्योंकि देखिए मेडिकल करवा के आप लोग वीज़ा लगवा सकते हैं और जिस कंपनी में काम करते हैं उस कंपनी का बॉस को बोल के आप लोग वीज़ा आराम से लगवा सकते हैं अगर आप लोग के पास पासपोर्ट है तो। और जो वैलिड पासपोर्ट अगर है आप लोगों के पास तो आप लोग प्लीज़ वीज़ा लगवा लीजिए, और नहीं तो फिर आप लोगों को पकड़ेगा। जिस तरह इस, इस क्लिप में देख रहे हैं, दोबारा क्लिप लगा दिया हूं दोस्तों, तो आप लोग इस वीडियो के माध्यम से भी देख के समझ सकते हैं कि किस तरह वर्करों को अभी जो immigration पकड़ रहा है।
यहाँ पर
ज़्यादातर जोहर बारू डिस्ट्रिक्ट में पकड़ते हैं। हालांकि देखिए जोहर बारू डिस्ट्रिक्ट का ज़्यादा न्यूज आते हैं दोस्तों, लेकिन बहुत सारे ऐसे डिस्ट्रिक्ट में भी पकड़ रहे हैं कि लोगों को जो है पकड़ के जेल में डाले जा रहे हैं, जैसे दुकान में, रेस्टोरेंट में। बहुत ज़्यादा अगर अवैध लोग जो रहते हैं दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि अगर अवैध लोग जो रहते हैं यहाँ पर, ज़्यादातर अवैध लोग जो रहते हैं ना, ज़्यादातर ये लोग रेस्टोरेंट में काम करते हैं, या तो फिर होटल में काम करते हैं, या तो फिर जो दुकान में काम करते हैं, जो राशन का दुकान रहते हैं, इस तरह का शॉपिंग मॉल में काम करते हैं। लेकिन इसी तरह लोगों को पकड़े जा रहे हैं। और बगान का बात अगर आप लोग से करूं कि बगान में plantation का कंपनी में आ, क्यों कम पकड़ रहे हैं लोगों को, यहाँ पर भी बहुत ही लोगों को पकड़ रहे हैं। रात बारह बजे या तो एक बजे आते हैं और जहाँ पर रूम रहते हैं कंपनी का वहाँ पर डायरेक्ट घेर लेते हैं और चेक करते हैं, फिर वर्कर को पकड़ लेते हैं। तो अगर कोई भी आउट पास के लिए अप्लाई करते हैं तो लोगों को छोड़ देते हैं, और जो लोग अप्लाई नहीं किए हैं, जैसे मान लीजिए चौदह दिन पहले आपको टिकट लेके जाना पड़ेगा, और अगर आप immigration ऑफिस जाते हैं, नज़दीकी ऑफिस जैसे आउट पास लगवाने के लिए आपको नज़दीकी ऑफिस जाना पड़ेगा और आपको नज़दीकी ऑफिस से जो है टिकट दिखाना पड़ेगा और आपका जो है ये करना पड़ेगा। फिर आपको वो दो तीन दिन बाद बुलाएगा और आपका टिकट जब वैलिड रहेगा तो आपको फिर वो घर भेज देगा दोस्तों। तो यही प्रोसेस है, ज़्यादा नहीं है। और आपको पाँच सौ रिंगित भरना पड़ेगा, जो malaysia का पाँच सौ रिंगित है यही भरना पड़ेगा। इससे आप जो है आउट पास लगवा के घर जा सकते हैं। देखिए हम लोगों का कंपनी में भी बहुत ही जो वर्कर हैं जिसका वीज़ा नहीं लगवा पा रहा है बॉस लोग, तो ये लोग देखिए मेडिकल तो करवाता है, दो बार तीन बार मेडिकल हो चुका है, लेकिन जो है ये लोगों का वीज़ा नहीं लगते हैं और वीज़ा ना लगने के कारण जो है वर्करों को बहुत ही परेशानी होते हैं। तो जो लोग भी अभी घर जाना चाहते हैं, जैसे किसी का घर में इमरजेंसी पड़ गया और किसी का तत्काल जो है घर में कोई काम पड़ गया, तो लोग कैसे घर जाएंगे? तो यही एक जरिया है जो अगर वीज़ा नहीं लगते हैं तो आउट पास के जरिए जो है ये लोग को भेज सकते हैं, क्योंकि ये लोगों के पास पासपोर्ट है, ना ही वाइट पासपोर्ट बनवाना पड़ेगा और ना ही कुछ दिक्कत पड़ेगा, क्योंकि बॉस लोग अगर चाहेगा तो ये लोगों का दो तीन दिन का काम है आपको घर भेजने का। लेकिन जो लोग कंपनी में रहते हैं ये लोगों के लिए बहुत ही आसान है। और लोग जो लोग अवैध रूप से रहते हैं, जैसे भाग जाते हैं एक कंपनी से दूसरे कंपनी भाग जाते हैं, तो ये लोगों के लिए तो बहुत ही मुश्किल है दोस्तों, क्योंकि देखिए दो अगर दूसरे कंपनी जाते हैं तो वो लोगों का बॉस के पास ना ही तो आपका पासपोर्ट रहते हैं, ना ही आपका कुछ डिटेल्स रहते हैं। और जो लोग जिस कंपनी में आप आते हैं और जैसे आप लोगों को बता दूं कि जिस तरह मैं इस कंपनी में आया हूं और इस कंपनी में मुझे हर जो मेरा डिटेल्स हर बॉस जानते हैं, तो अगर मैं इस कंपनी से अगर घर जाना चाहता हूं, अगर वीज़ा भी नहीं लगते हैं, जैसे डेट फेल हो जाते हैं और डेट जैसे एक साल रहते हैं और जैसे अभी तक वीज़ा नहीं लगवा चुके हैं और नहीं लगाते हैं बॉस लोग, तो इससे जो है आप फिर घर जा सकते हैं, क्योंकि बॉस इसका जरिया जानते हैं आपको घर भेजने का। और अगर वो बॉस आपको घर नहीं भेज सकते क्योंकि उसके पास पासपोर्ट नहीं है, उसके पास कोई प्रूफ नहीं है जो ये मेरे ये वर्कर जो है मेरे कंपनी में आए थे, इतना दिन हुआ और मैं इसे घर भेजना चाहता हूँ। तो इस तरह से जो है जो कंपनी में काम करते हैं दोस्तों, ये लोग जो है घर जा सकते हैं और जो लोग दूसरे कंपनी में ये करते हैं वो लोग आउट पास के द्वारा ही घर जा सकते हैं। तो आप लोग प्लीज़ आउट पास बनवा लीजिए और इससे घर जाइए, नहीं तो फिर ज़्यादा दिन रहिएगा तो फिर पुलिस का चक्कर में रहिएगा और बहुत सारे ऐसे जो है आपको बहुत ही मुश्किल करना पड़ेगा। मैं ये क्यों बता रहा हूँ आप लोगों को, क्योंकि देखिए मेरे साइड में बहुत सारे इंडोनेशिया वर्कर है जो देखिए, हालांकि इंडियन और बांग्लादेश का वर्कर ऐसा कोई भी अवैध नहीं है हम लोगों का जो कंपनी में है अभी, और ना ही नेपाल का, लेकिन ज़्यादातर जो है इंडोनेशिया का वर्कर है, लगभग 10 से 15 वर्कर है जो अवैध रूप से है। ठीक है, वो लोग के पास पासपोर्ट नहीं है, दूसरे कंपनी से भाग भाग के इस कंपनी में आए हैं और काम करते हैं। ठीक है, तो ये लोगों के पास अगर पासपोर्ट नहीं है तो जैसे immigration यहाँ पर चेक करने आते हैं, पुलिस यहाँ पर आ जाते हैं, रेट मारते हैं, तो ये लोग क्या करते हैं कि दूसरे जगह जो है रूम बना के रखे हैं पहाड़ में और छुप के रहना पड़ता है जंगल में। तो और यहाँ पर देखिए जंगल में ये लोगों का तो आदत है, लेकिन इंडियन वर्कर तो नहीं रह सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग भी इस तरह का परेशानी ना करना चाहते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पर ये लोग क्या करते हैं कि रात 12 बजे 1 बजे अगर पुलिस आते हैं, इसीलिए ये लोग दूसरे जगह रूम तो बना के रखे हैं और वहाँ पर जाके रहते हैं। और यहाँ पर दिन में भी नहीं रह सकता है, काम करके आते हैं, खाना वाना जो बनाता है और फिर बना के खाना खा के फिर चले जाते हैं पहाड़ और जो है दूसरे जगह रहते हैं जंगल में। तो इस तरह जो है वहाँ पर पुलिस नहीं पहुँच पाते हैं और ना ही वो लोगों का दिक्कत का सामना करना पड़ता है, लेकिन तो भी बहुत दिक्कत है यार। इस तरह ज़िंदगी में अगर लाइफ में ज़िंदगी और ये विदेश में आके इस तरह जो टेंशन रहते हैं, इससे झंझट से क्या फ़ायदा। कुछ पैसा कमाने के चक्कर में कुछ गंवाना फिर पड़ जाए, क्योंकि देखिए रिस्क तो लेना चाहिए, लेकिन किस जगह में रिस्क लेना चाहिए जिस जगह में कुछ आपका फ़ायदा हो। और आप यहाँ पर अच्छा खासा अगर इनकम करते हैं तो भी आपको अगर 3 साल का जेल हो जाता है तो फिर 3 साल आपका फिर लेट हो जाता है, कि 3 साल तक आप फिर जेल में सड़िएगा। इसीलिए दोस्तों मैं यहाँ सभी को जो है इन्फॉर्मेशन और जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो देने का कोशिश करता हूँ दोस्तों, कि हर कोई जो है समझे और बातों को समझने का कोशिश करे। और जो है अवैध रूप से कम ही लोग जो है रहते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग जो है घर जाने का भी प्रयास कर रहे हैं। तो आप लोग भी प्रयास करें और घर चले जाइए। और जेल जेल में रहने से अच्छा है कि घर में ही रहना बेहतर होगा। यहाँ पर कितना कमाते होंगे आप, हाईएस्ट 70 से 60 हज़ार कमाते होंगे, लेकिन 3 साल रहिएगा फिर घर में परेशानी, यहाँ पर परेशानी, तो फिर पुलिस का और टॉर्चर, तो ये सब ना सह के आप लोग अच्छे से घर चले जाइए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं इसी तरह नई नई इन्फॉर्मेशन वीडियो और नई नई जो वीडियो रहते हैं अच्छी अच्छी जानकारी के लिए। तो प्लीज़ अगर अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए दोस्तों, इसी तरह नई नई जानकारी आप लोग पाने के लिए और नई नई जानकारी आप लोगों के पास पहुंचाता रहूंगा दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।